हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आप लोगों को बता दें कि आज जो आप पार्ट पढ़ने जा रहे हैं ये है History of Jammu And Kashmir का पार्ट 4। इसमें हम पढ़ेंगे Afghan Sikh और डोगरा रूल किस तरह से हमारे जम्मू कश्मीर में आया। पार्ट 1 में हमने पढ़ा था किस तरह से ओरिजिन हुआ था। पार्ट 2 में हमने पढ़ा किस तरह से HinduPeriod चला था, और Part 3 में हमने पढ़ा था किस तरह से हमारे मुस्लिम और मुग़ल रूल यहाँ पे हुआ। आज हम पढ़ेंगे Afghan Sikh और डोगरा रूल के बारे में। इसके नोट्स आपको हैंड रिटन टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगे और क्विक रिवीजन के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें, आपको सारी चीज़ें याद हो जाएंगी वीडियो के एंड तक। जो लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप में नहीं हैं या जिन्हें नहीं लिंक पता, तो ये हमारे दो टेलीग्राम ग्रुप के ग्रुप हैं। पहले वाले में आपको नोट्स मिल जाएंगे, जबकि दूसरे वाले में आपका क्विज कंडक्ट होता है हर संडे, ताकि आप लोगों ने जितना पढ़ा है कोई एक एक टॉपिक हम रिवाइज़ कर सकें। इसके अलावा आप हमारे फेसबुक ग्रुप पे जा सकते हैं, जहाँ पे आपको एम सी क्यूज़ मिल जाएंगे। आमतौर पे टॉपिक के बाद ही बहुत सारे बच्चे पोस्ट कर देते हैं, जिससे आपका रिवीजन वहाँ पे भी चलते रहता है। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं और आप हमें यूट्यूब पे भी फॉलो कर सकते हैं, ताकि आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और एक और इम्पॉर्टेंट आप लोगों को साथ चीज़ शेयर करनी, जो आप लोगों का टेस्ट 5 जुलाई को है, इस टेस्ट में आप लोगों को हो सकता है स्टेट रैंक भी दिखे। आमतौर पर हमें परसेंटाइल दिखती है, जिसमें आपको दिखता है कि जे एंड के में आपसे कितने लोग पीछे चल रहे हैं, तो आप लोग ज्वाइन कर लें। जिन लोगों ने अभी तक पहला टेस्ट नहीं दिया वो Oliveboard के ऐप पे जाके टेस्ट ले सकते हैं। 25 जून को वो पहला टेस्ट देंगे, उनके लिए अलग से एक एनालिसिस वीडियो में लेके आऊँगा। तो सेकेंड एग्ज़ाम हमारा होगा 5 जुलाई को, तो जिन लोगों ने तैयारी की है वो अपनी तैयारी को थोड़ा सा और स्पीड बढ़ा दें। और अपनी प्रैक्टिस के लिए आप लोग 60 सेक्शनल टेस्ट को भी ले सकते हैं, जिसमें आप लोग चीज़ें रिवाइज़ करते रहेंगे अपने अकॉर्डिंग से। जो जो सेक्शन आपकी कवर हो रही है आप उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं यहाँ पे। और ये 10 मॉक टेस्ट हम अपने एक साथ देंगे यहाँ पे, और आपको टेस्ट के बाद एनालिसिस वीडियो मिल जाएगी वीक एरियाज पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का टॉपिक। अब यहाँ पे हम बात करें अफ़गान रूल आया कहाँ से। पहले हमने आपको बताया मुग़ल रूल चल रहा था। मुग़ल रूल काफ़ी अच्छा चल रहा था अकबर के टाइम पे, जहांगीर की अकॉर्डिंग मोस्ट फेवरेट प्लेस थी कश्मीर। तो ऐसा क्या हुआ कि MughalPeriod के बाद अफ़गान रूल आ गया? आपको बता दूं कि लैक ऑफ यूनिटी सबसे बड़ा रीज़न है, जो आप लोगों ने भी देखा होगा। किसी भी चीज़ के लिए अगर आपको तोड़ना है या आप किसी कोई चीज़ मनवानी है तो लैक ऑफ यूनिटी सबसे बड़ा रीज़न रहता है किसी भी चीज़ के डाउनफॉल का। तो यही चीज़ हुई मुग़ल एम्पायर के साथ। मुग़ल रूल के बाद आए अफ़गान। अफ़गान मुग़ल से काफ़ी ज़्यादा अलग थे। रीज़न बहुत सारे हैं, लेकिन आपको दो नाम याद रखने हैं, ये आपको हैंड रिटन नोट्स में मिल जाएंगे। अब्दुल खान इशिक अकासी, आपको पहला नाम बता दूं, अब्दुल खान इशिक अकासी। ये कौन थे? ये थे कमांडर जिनको भेजा गया था किसके द्वारा? अहमद शाह अब्दाली के द्वारा भेजा गया था। कहाँ पे? कश्मीर में, ताकि वो मुग़ल को वहाँ पे डिफीट कर सके। और 1752 में उन्होंने ये करके दिखाया और वहाँ पे स्टार्ट किया अफ़गान रूल। जो काबुल के रूलर्स थे वो काफ़ी अलग थे। आपने देखा कि मुस्लिम रूलर्स जो थे उन लोगों का काफ़ी अलग चलता था, काफ़ी स्ट्रिक्ट रूल्स थे वहाँ पे। लेकिन काबुल की अगर मैं अफ़गान की बात करूँ तो अफ़गान रूल जो था वो बाकियों सबसे ज़्यादा ख़तरनाक था। क्यों? क्योंकि ये एक ही पॉलिसी को फॉलो करते थे, वो थी उनकी पॉलिसी वॉज टेरर। क्यों? क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी क्रूअल थे, काफ़ी ब्रूटल थे। इनका मेन टारगेट था हाई टैक्सेशन जो था। और इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए, ये आपको डिजिट याद रखनी है कितने दुरानी सूबेदारों ने गवर्न किया है कश्मीर को 67 इयर्स के लिए, तो ये हैं आपके 28 दुरानी सूबेदार। Most of the well-to-do people of the valley were summoned by the Abid Ali governor Abdul Khan to the palace and ordered to surrender all the wealth on pain of death. तो काफ़ी ज़्यादा आपको मैंने बताया कि किस तरह से टैक्सेशन थी, काफ़ी ज़्यादा हाई टैक्स थे और टेरर का माहौल बहुत ज़्यादा था अफ़गान रूल के समय कश्मीर घाटी में। इसके अलावा अगर मैं बात करूं आप लोगों से तो बहुत सारा इन्होंने किया, लेकिन इनका अगर मैं बात करूं अफ़गान रूल का एंड किस तरह से हुआ, एटीन सेवनटीन फिफ्टी टू से 1819 हमने देखी एक चीज़ कि जो MuslimPeriod था वो हमारा तकरीबन 200 सालों तक चला, MughalPeriod भी हमारा काफ़ी टाइम तक चला, HinduPeriod भी काफ़ी टाइम तक चला। तो ये पीरियड इतनी देर कम समय तक क्यों चला, तो मैं आपको बताऊंगा अब यहाँ पे क्या रीज़न हुआ। 1819 में कश्मीर से एक बीरबल धर गए रंजीत सिंह के पास, जो उस समय कौन थे, जो थे सिख रूलर थे पंजाब किंगडम के। तो इनके पास वो गए, उन्होंने बताया कि किस तरह से कश्मीर में हर किसी के साथ, ऐसा नहीं था जैसे आपने देखा MuslimPeriod में उन्होंने रूल निकाले नॉन मुस्लिम्स जो है वो नहीं रह सकेंगे, इस बार ऐसा नहीं था। अफगान रूल में सबके साथ सेम चीज़ें हो रही थी, फिर वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो या जो मर्जी हो, उनके साथ सेम चीज़ों को किया जा रहा था। टैक्सेशन, टैक्स काफ़ी ज़्यादा थे वहाँ पे और लोगों के अंदर डर का माहौल बहुत ज़्यादा था, घरों से बाहर निकलना तक मुश्किल था उस समय पे। तो उन्होंने पूरा अपना बताया। तो सिख रूलर जो थे वहाँ पे, तो बहुत सारी बैटल्स हुई अफ़गान और सिख्स की आपस में, लेकिन जो सिख की बैटल हुई, एक नाम आप लोगों को याद रखना है, वो है महाराजा रंजीत सिंह जी। उन्होंने अंडर अफ़गान के साथ बहुत ज़्यादा हमारी जंग होती रही कि कश्मीर को वहाँ से आज़ाद कराए उनके राज से। तो इस सब के साथ ये चीज़ें हुई और 1819 में अफ़गान जो हमारी कश्मीर घाटी थी वो सिख रूल के अंडर आ गई। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको बता दूँ, ये पीरियड भी हमारा बहुत कम समय तक चला सिख रूल। क्यों, रीज़न क्या थे, एक आपको बता दूँ, लाहौर, फिर आपका पंजाब और फिर आपका आता है कश्मीर। तो ये आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा दूर का एरिया था, काफ़ी दूर था, पूरी अटेंशन नहीं मिल पा रही थी। उसके अलावा जो नेचुरल कैलेमिटीज़ थी, सॉरी, वो काफ़ी ज़्यादा हो गई थी। प्रीमेच्योर स्नोफॉल्स होने स्टार्ट हो गए थे, क्रॉप्स पूरी तरह से बर्बाद होना शुरू हो गई थी और काफ़ी बीमारियां फैलना शुरू हो गई थी और बहुत ही हार्ड टाइम था उस टाइम पे कश्मीर वैली के अंडर। कश्मीर में लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल टाइम आ चुका था। नौ लाख पॉपुलेशन थी अफ़गान रूल में, लेकिन मेजॉरिटी लोग कश्मीर छोड़ के जाना शुरू कर चुके थे उस समय, कहाँ पे, बाकी इंडिया की जगहों पे, और वो पॉपुलेशन रह के सिर्फ दो लाख हो गई। आप देख सकते हैं नौ लाख में से सिर्फ दो लाख लोग बचे थे वहाँ पे। मेजॉरिटी लोग कश्मीर छोड़ के जाना शुरू कर चुके थे क्योंकि जो वहाँ पे हालात हो चुके थे, प्री मेच्योर स्नोफॉल हो जाएगी, कभी कभार जो फसलें बनी हुई वो बर्बाद हो गई, उसके बाद बीमारियाँ फैल गई, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो गई। और आप देख सकते हैं कि लाहौर से कश्मीर में पूरी निगरानी रखना या सारी चीज़ें करना बहुत मुश्किल था। आज़ाद करवा दिया था, अफ़गान रूल ख़त्म करवा दिया था, लेकिन सिख रूल में वो चीज़ें मेंटेन नहीं हो पाई और इसी वजह से बहुत सारे लोग चलते गए। लेकिन अब अगर आपको मैं एक बात बताऊं, आप लोगों ने अभी Formation Of Indian Constitution पढ़ रहे हैं, आपको ये डेट से कुछ याद आया होगा। तब तक हमारे देश में ब्रिटिशर्स आना शुरू हो चुके थे, ईस्ट इंडियन कंपनी ने आना शुरू कर दिया था। ये डेट 47 है, आप इसको ये थोड़ा सा करेक्ट कर लें। तो उन्होंने आके क्या करना शुरू किया, जो अगर आपसे एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, first governor of under Sikh rule कौन बनाए गए थे, तो वो थे आपके दीवान मोती राम। तो ये नंबर भी आपको नोट्स में मिल जाएंगे, ये सारे पॉइंट्स जो मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ। तो आपको सिर्फ अभी सुनना है। DograPeriod में क्या हुआ, DograPeriod किस तरह से चीज़ें चलना शुरू हुई। DograPeriod आने से पहले मैं आपको एक ओवरव्यू दे दूँ। जब रंजीत सिंह की डेथ हुई तो सिख रूल काफ़ी बिखर सा गया और उनके सामने जो उनके सामने उनके अब जिनसे मुकाबला था वो बहुत स्ट्रांग थे, वो थी ईस्ट इंडिया कंपनी। तो दो बैटल हुई जिसके अंडर सिख जो थे वो पंजाब को हार गए 1849 में। मैं पंजाब की बात कर रहा हूँ। और उससे भी बहुत पहले, अब मैंने आपको बताया कि किस तरह से लाहौर, लाहौर से पंजाब, पंजाब से कश्मीर, इन दो पे मेन फोकस था पंजाब सिख रूल का। कश्मीर वो 1849 से पहले ही, बहुत पहले ही वो हार चुके थे ब्रिटिशर्स को। लेकिन कश्मीर जब ब्रिटिशर ने अक्वायर्ड किया तो किस तरह से ब्रिटिशर से ये चीज़ें डोगरा रूल में कन्वर्ट हुई, तो आपको ये बता दूं, जो गुलाब सिंह, गुलाब सिंह जी थे, first ruler of Dogra dynasty, तो उन्होंने क्या किया, उनका जो अंडरस्टैंडिंग थी ब्रिटिशर्स के साथ वो काफ़ी ज़्यादा थी। इस वजह से उन्होंने यहाँ पे आए, 75 लाख रुपए का एग्रीमेंट साइन हुआ था। कहाँ से कहाँ तक का हुआ अगर मैं आपको ओवरव्यू दे दूँ तो जो हिली एरियाज़ है ईस्ट ऑफ इंदस रिवर से लेके वेस्ट ऑफ रावर, रावी रिवर तक, तो वहाँ तक पूरा एक एग्रीमेंट साइन हुआ था। तो ये इसके अकॉर्डिंग DograPeriod स्टार्ट हुआ 1846 में। अब यहाँ पे क्या था चीज़ें जो आपको बता दूँ, डोगरास होते कौन हैं, तो ये इंडो आर्यन एथनिक ग्रुप को कहा जाता है जो साउथ एशिया का है। Dogras believe to be Suryavanshi Rajput और Kshatriya origin. The migrated from the Rajputana many centuries ago. They live predominantly in J and K, Punjab, Himachal Pradesh and North East Pakistan. आपको आज की डेट में भी पाकिस्तान में डोगरे बहुत सारे दिखेंगे। इनकी अपनी लैंग्वेज होती है जिनका नाम है डोगरी, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, मेजॉरिटी लोगों को पता है। मेजॉरिटी में अगर मैं बात करूं तो most of the Dogras are Hindu, काफ़ी सारे मुस्लिम्स भी होते हैं और सिख भी होते हैं। तो 1846 से 1949 तक चार डोगरा किंगडम टोटल जो थे वो रूल किए थे जे एंड के में डोगराज ने। तो अब यहाँ से बात करते हैं कि किस तरह से चीज़ें शुरू हुई इस पीरियड में। तो आपको मैंने अभी बताया कि बैटल स्टार्ट होना शुरू हो गई थी इंडिया कश्मीर सिख की और हमारी ब्रिटिश की। ब्रिटिश ने कब्ज़ा कर लिया था बहुत सारी जगह पे, पंजाब हाथ से जा चुका था, कश्मीर भी जा चुका था बहुत पहले, लेकिन अंडरस्टैंडिंग की वजह से उन्होंने ये खरीदा, या हम बात करें तो अपने अंडर लिया किसने, महाराजा गुलाब सिंह ने। तो इसके बाद चीज़ें किस तरह से होना स्टार्ट हुई, महाराजा का निधन हुआ 1857 में, और उनके बाद किसने रूल किया, तो उनके बाद रूल किया उनके बेटे महाराजा रणबीर सिंह ने। और ये जो पूरा एक टाइम था, ये इस टाइम पे जितनी भी हम आज डेवलपमेंट देखते हैं तो वहाँ पे या वहाँ से पहली बार किसी ने चीज़ें शुरुआत की थी। क्यों? क्योंकि आपने देखा जो हिंदू पीरियड था वो अलग था, उस टाइम पे इतनी डेवलपमेंट का था नहीं। MuslimPeriod जब शुरू हुआ उन्होंने सिर्फ एक पे फोकस किया। उसके बाद जब हमारे मुगल्स आए उन्होंने खुद के लिए अपने लिए चीज़ें शुरू की। अफ़गान आए उन्होंने भी सिर्फ टैक्स वसूलना शुरू किया। सिख रूल आया तो सिख रूल ने भी क्या किया, इतना ध्यान नहीं दे पाए जितना कि था उस टाइम पे, नेचुरल चीज़ें काफ़ी थी। तो जब DograPeriod शुरू हुआ तो पहली बार जे एंड हमारी अगर मैं बात करूं तो अपने ही यहाँ से लोग राजा के रूप में आए। तो महाराजा रणबीर सिंह ने भी रूल किया 1857 से 1885 तक। उसके बाद जो आए वो आए 1885 में प्रताप सिंह जी, 40 साल तक इन्होंने राज किया। The real modernisation of the state, several progressively reforms were carried out by him. तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि चीज़ें हुई शुरू। Walter Lawrence brought the first assessment of the land revenue system in the state on the scientific lines. The two mountain road, Jhelum valley road, ये आपको इतना डिटेल में एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा, लेकिन मैं आपको सिर्फ ओवरव्यू दे रहा हूँ। उसके साथ बहुत सारी चीज़ें, जैसे आपको बताया कि पहले बहुत सारी चीज़ें होना शुरू हो गई, किस तरह से नेचुरल जो हमारे यहाँ पे आना शुरू हो गए डिसास्टर, उनके लिए किसी ने कुछ नहीं किया। तो लोगों ने क्या शुरू किया, लोगों ने जम्मू कश्मीर छोड़ के जाना शुरू कर दिया था। तो इन्होंने उन सब चीज़ों के लिए scheme of for drainage of the valley, reclaiming wasteland and preventing floods by digging flood channels, तो किस तरह से फ्लड से निपटा जाए, तो ये सारी चीज़ें शुरू करना स्टार्ट की। क्योंकि एक रीज़न ये था कि ये चाहते थे जो ये इनका जम्मू कश्मीर है इसको ये एक सेपरेट कंट्री के रूप में रखें। तो ये इनकी स्टार्टिंग से सोच थी कि अपने अंडर एक अलग से, जैसे राजा है तो उसी तरीके से राजाओं की तरह अलग से अपना एक शहर बसाए। तो ये इनका मेन टारगेट था। बहुत सारी चीज़ें इसमें हुई, लेकिन उसके बाद किस तरह से चीज़ें स्टार्ट होना शुरू हुई। DograPeriod में एक चीज़ थी जिसके वजह से आप लोगों को मैं डिटेल में बताऊंगा कि किस तरह से चीज़ें होना स्टार्ट हुई। सबसे पहली चीज़ थी जो स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन थी वो ज़्यादातर रूल करते थे कश्मीरी पंडित। तो ये एक बहुत ही बड़ा सवाल उठा कि जब मेजॉरिटी जो हमारी स्टेट है वो अगर मुस्लिम है तो कश्मीरी पंडित किस तरह से स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन में आ सकते हैं। मुस्लिम्स जो थे वो सोशली और इकोनॉमिकली बहुत बैकवर्ड थे उस टाइम पे। तो ये सारी चीज़ें सवाल उठाई और उसी के साथ आपको बता दूं ये सारी जो चीज़ें चलती रहीं, जिस तरह से यहाँ पे आए हमारे शेख अब्दुल्ला जी, तो उन्होंने किस तरह से चीज़ों को आगे बढ़ाना शुरू किया। यही मुद्दे जो थे कि क्यों मुस्लिम बैकवर्ड हैं, किस तरह से एक अपना पूरा बेस बनाया कश्मीर में, तो किस तरह से फिर जब अटैक हुआ जम्मू कश्मीर पे आज़ादी के बाद, तो ये सारा हम अलग से लेक्चर में पढ़ेंगे, पूरा इन डिटेल पढ़ेंगे। तो ये आपको मैं बता दूं, तो ये सारी चीज़ें चलती रही। हरि सिंह जी आए, हरि सिंह जी के साथ क्या ऐसी चीज़ें हुई जो उन्होंने इंडिया में आना शुरू किया, तो इस पर हम एक शॉर्ट वीडियो बना देंगे और उसके बाद जो चीज़ें चलती रही तो वो भी हम पढ़ेंगे। I hope अभी तक आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब एक क्विक रिवीजन के लिए चलते हैं हम अपने हैंड रिटन नोट्स के पास। तो ये चीज़ें हमने आज पढ़ना शुरू की। अफ़गान रूल कब आया, कौन थे अब्दुल खान इशिक इकासी कमांडर जो थे भेजे गए किसके द्वारा, अहमद शाह अब्दाली के द्वारा, जिन्होंने बहुत सारी फाइट की मुग़ल के साथ और फाइनली 1752 में मुग़ल रूल को ख़त्म कर दिया। 28 दुरानी सूबेदार टोटल थे जिन्होंने राज किया था 67 इयर्स के लिए, कहाँ पे, कश्मीर में। क्या क्या चीज़ें इनकी फेमस थी, काफ़ी हाई टैक्सेशन जो मैंने आपको बताया, क्रूअल थे, ब्रूटल थे और लोगों का जीना बहुत मुश्किल था इनके राज में कश्मीर में। फिर सिख रूल आया हमारा 1819 से लेकर 1846 तक, बहुत सारी बैटल हुई अफगान के साथ अंडर महाराजा रंजीत सिंह, जो पूरी एक नींव थी सिख रूल की। तो इसके साथ आपको मैंने जिस तरह से चीज़ें बताई, जीत तो लिया कश्मीर, लेकिन कश्मीर से लाहौर से पंजाब, लाहौर पंजाब और कश्मीर का रास्ता काफ़ी बड़ा था, पूरी उतने उस टाइम पे इतनी रिसोर्सेज नहीं थी कि पूरे तरीके से इसे भी उसी तरह से रूल किया जाए और काफ़ी अटेंशन नहीं मिल पाती थी। बहुत सारे प्रीमेच्योर स्नोफॉल शुरू हो गए, बहुत सारे नेचुरल डिज़ास्टर्स आना शुरू हो गए, फ्लड्स आना शुरू हो गई, क्रॉप्स बर्बाद हो गई, तो बहुत सारी जो पॉपुलेशन थी वो कश्मीर से पलायन कर गई, कहाँ, रेस्ट ऑफ द इंडिया की तरफ। और पॉपुलेशन जो थी वो सिर्फ 2 लाख रह गई थी 9 लाख के बाद। और दीवान मोती राम जो थे वो फर्स्ट गवर्नर थे कब, अंडर सिख रूल। उसके बाद आए Dogra ruler after Ranjit Singh death. तो ईस्ट इंडियन कंपनी के साथ इनकी काफ़ी लड़ाई थी, दो डिसाइसिव डिसाइसिव बैटल्स हुई जिसमें जो सिख थे वो पंजाब को हार गए, कब, 1849 में। लेकिन सिख रूल के एंड से बहुत पहले ही कश्मीर जो था वो ब्रिटिश एक्वायर कर चुके थे। गुलाब सिंह जो थे वो फर्स्ट डोगरा रूलर के रूप में आए। Modern state of J and K took shape under Dogra rule, ये एक पॉइंट आपको याद रखना है। उसके बाद अगर मैं बात करूं आपसे तो गुलाब सिंह जी जो थे वो आ, उनका निधन हुआ था और उसके बाद जो थ्रोन गया था वो गया था महाराजा रणबीर सिंह के पास। 1857 से लेकर 1885 तक उन्होंने राज किया। स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन जो थी वो डोमिनेटेड बाय कश्मीरी पंडित। तो मुस्लिम जो थे उस समय पे बहुत ही सोशली इकोनॉमिकली बैकवर्ड थे।
महाराजा प्रताप सिंह ने रूल किया उनके बाद 40 साल के लिए। और उसके बाद अगर मैं बात करूं तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने अलग से लिखा है। हरि सिंह जी आए, जो हम बाद में पढ़ेंगे कि किस तरह से इन्होंने रूल किया और क्या-क्या चीज़ें हुई जो ये इंडिया में मिले। शेख अब्दुल्ला के बारे में भी पढ़ेंगे कि किस तरह से शेख अब्दुल्ला ने स्टार्ट किया था इस टॉपिक को, ये इस पॉइंट को मुद्दा बना के चीज़ों को चेंज करने का। तो ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। आपसे मिलते हैं कल। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो लोग तैयारी कर रहे हैं वो जुलाई 5 को मॉक टेस्ट के समय मिलें। Okay guys.